क्वेश्चन नंबर वन आपके बुक में दिया गया है, vastu vinimay kya hai. आइए हम लोग वस्तु विनिमय के बारे में जानेंगे। देखिए आंसर इसका, वस्तु विनिमय प्रणाली में विनिमय की क्रिया या आदान प्रदान की क्रिया वस्तुओं के माध्यम से किया जाता है। दोस्तों ये जो वस्तु विनिमय प्रणाली होता है, ठीक है, इसमें होता क्या है, इसमें विनिमय यानी कि लेन देन जिसको आप कह सकते हैं, तो लेन देन की जो क्रिया होती है वो क्रिया वस्तुओं के द्वारा किया जाता है, इसे ही हम वस्तु विनिमय प्रणाली कहते हैं। ठीक है, आपको यहाँ पर पैराग्राफ चेंज कर देना है, उसके बाद लिखना है, दूसरे शब्दों में किसी एक वस्तु का किसी दूसरे वस्तु के साथ बिना मुद्रा के सीधे रूप से लेन देन को वस्तु विनिमय प्रणाली कहा जाता है। देखिए दूसरे शब्दों में आपके सामने वस्तु विनिमय का परिभाषा दिया गया है। देखिए किसी एक वस्तु का, ठीक है, किसी दूसरे वस्तु के साथ, ठीक है, बिना कोई रुपया पैसा मुद्रा का प्रयोग किए, ठीक है, अगर आप लेन देन करते हैं तो उसे आप वस्तु विनिमय प्रणाली कहेंगे। इस बात को याद रखिए। जैसे चावल देकर गेहूं लेना, दोस्तों आपके पास चावल है, आप इसके बदले गेहूं लेना चाहते हैं, तो आप ऐसे व्यक्ति के पास जाएंगे जो गेहूं के बदले चावल लेना चाहेगा, ठीक है, तो आप उसको चावल देंगे और वो आपको गेहूं देगा। यहाँ पर जो है रुपया पैसा मुद्रा इन सब चीज़ों का उपयोग नहीं हुआ, सिर्फ वस्तु का उपयोग हुआ, यानी यह एक वस्तु विनिमय प्रणाली है। ठीक है, वैसे ही दाल देकर आलू लेना, यानी जहाँ पर वस्तु देकर वस्तु लेना है लेकिन मुद्रा का उपयोग नहीं करना है, वह आपका वस्तु विनिमय प्रणाली कहलाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू आपके बुक में दिया गया है, Moudrik pranali kya hai. आइए इसे समझते हैं, मौद्रिक प्रणाली। ठीक है, देखिए मौद्रिक प्रणाली में विनिमय का सारा कार्य मुद्रा की सहायता से होता है। दोस्तों देखिए, अगर आप विनिमय यानी कि लेन देन जो है मुद्रा यानी पैसा के सहायता से करते हैं तो उसे आप मौद्रिक प्रणाली कहेंगे। ठीक है, अब आगे देखिए, इस प्रणाली में पहले कोई व्यक्ति अपने वस्तु या सेवा को बेचकर मुद्रा प्राप्त करता है और फिर उस मुद्रा से अपने जरूरत की वस्तु खरीदता है। इस प्रणाली में मुद्रा विनिमय के माध्यम का कार्य करती है। दोस्तों बातों को ध्यान से आप समझिए। देखिए अगर आप चाहते हैं कि, कि मान लीजिए आपके पास चावल है, ठीक है, और उस चावल के बदले आप गेहूं चाहते हैं, ठीक है, तो मौद्रिक प्रणाली में क्या होगा? मौद्रिक प्रणाली में होगा ये कि आप उस चावल को बेचेंगे, ठीक है, उसके बाद उससे जो मुद्रा या रुपया आपसे प्राप्त होगा, ठीक है, उस रुपये से फिर जाकर आप गेहूं खरीदेंगे। यानी कि इस लेन देन में मुद्रा का उपयोग हुआ है, तो इसे आप मौद्रिक प्रणाली कहेंगे, ठीक है। तो बातों को याद रखिए, मौद्रिक प्रणाली में जो है पहले क्या होता है, पहले जो है व्यक्ति क्या करता है, वस्तु या सेवा को बेचता है, ठीक है, और बेचकर जो है क्या प्राप्त करता है, तो मुद्रा प्राप्त करता है, ठीक है, और फिर उस मुद्रा से क्या करता है, तो उस मुद्रा से जरूरत की वस्तु खरीदता है, ठीक है। दोस्तों मौद्रिक प्रणाली में जो है ये मुद्रा जो है, ये मुद्रा विनिमय के माध्यम का कार्य करती है, विनिमय के माध्यम का कार्य करती है, इसे याद रखिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके बुक में दिया गया है, मुद्रा की परिभाषा दें, ठीक है। दोस्तों आइए मुद्रा के बारे में हम लोग जानेंगे। मुद्रा एक माध्यम है, सबसे पहले याद रखिए मुद्रा क्या है, एक माध्यम है जिसके द्वारा हम वस्तुओं और सेवाओं को खरीदते हैं और बेचते हैं। दोस्तों आपको पता है कि मुद्रा के द्वारा ही हम किसी वस्तु को खरीदते हैं और किसी वस्तु को बेचकर जो है हम मुद्रा प्राप्त करते हैं। ये हमारे जीवन में होता है, आपको पता ही होगा, ठीक है। यह विनिमय के माध्यम, मूल्य के सामान्य मापन, ऋण के भुगतान का मापदंड तथा संचय के साधन के रूप में कार्य करती है। दोस्तों मुद्रा का बहुत सारा कार्य है, जितना भी विनिमय होता है, लेन देन होता है, उसमें मुद्रा का काम है, ठीक है। मूल्य का, मूल्य के सामान्य मापन, किस वस्तु का कितना दाम है, ये सब चीज़ जो है मुद्रा के अनुसार रखा जाता है, ठीक है। ऋण के भुगतान का मापदंड, लोन ले रहे हैं, ठीक है, तो लोन में जो भुगतान कर रहे हैं उसका मापदंड जो है उसमें मुद्रा का उपयोग होता है। संचय के साधन, अब पैसा आप जमा, संचय मतलब होता है जमा करना, ठीक है, तो आप बैंक में क्या जमा करते हैं, तो पैसा जमा करते हैं, तो मुद्रा क्या होता है, संचय का साधन है। तो ये सारी बातें हैं, इन सारी बातों को आप पढ़ लीजिए, काफ़ी आसान सारी बातें हैं, इसे आप पढ़िए, आपको याद हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन है आपके सामने, एटीएम क्या है? एटीएम के बारे में आपने तो सुना ही होगा, आइए इसका आप परिभाषा देख लीजिए, एटीएम क्या है।
एटीएम का अर्थ स्वचालित टेलर मशीन है। देखिए, एटीएम का अर्थ क्या है? एटीएम का अर्थ स्वचालित टेलर मशीन है, इसे आप याद रखें, स्वचालित टेलर मशीन, ठीक है। यह प्लास्टिक मुद्रा का उदाहरण है। एटीएम किसका बना होता है? तो प्लास्टिक का बना होता है, इसे हम प्लास्टिक मुद्रा कहते हैं, सिंपल सा बात है। यह मशीन 24 घंटे रुपया निकालने तथा जमा करने की सेवा प्रदान करता है। दोस्तों, एटीएम में आप 24 घंटे में कभी भी जाइए, आप जाकर पैसा निकाल सकते हैं और पैसा जमा भी कर सकते हैं। सभी एटीएम में पैसा जमा करने का सुविधा नहीं होता है, लेकिन काफ़ी सारे एटीएम अब आने लगे हैं जिसमें जो है, जिसके द्वारा आप पैसे जमा भी कर सकते हैं, ठीक है। भारत में सभी बड़े-बड़े व्यवसायी बैंक जैसे State Bank, Allahabad Bank, UCO Bank आदि द्वारा यह सुविधा अपने ग्राहकों को उपलब्ध कराई जाती है। देखिए, भारत में बहुत सारे बैंक हैं और लगभग सारे बैंक जो है अपने ग्राहकों को, अपने कस्टमर को जो है एटीएम की सुविधा देते हैं। ये बात आपको पता होगा क्योंकि आप बैंक जाते हैं तो वहाँ पर एटीएम मांगते हैं तो आपको एटीएम मिल जाता है, ठीक है। यानी आपको वहाँ पर एटीएम की सुविधा बैंक दे रहा है, ठीक है। ये सारी बातें इसे आप पढ़िए, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन पर ध्यान दीजिए। अब क्रेडिट कार्ड क्या है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव आपके बुक में दिया हुआ है, क्रेडिट कार्ड क्या है, ठीक है। देखिए, क्रेडिट कार्ड प्लास्टिक मुद्रा का एक रूप है। दोस्तों, ये जो क्रेडिट कार्ड होता है ये भी एटीएम कार्ड की तरह प्लास्टिक कार्ड ही होता है, ठीक है, प्लास्टिक का बना होता है। विश्व में प्रचलित क्रेडिट कार्ड में Visa, Master card, American Express आदि प्रसिद्ध है। दोस्तों, अगर हम बात करें विश्व की, तो विश्व में जो है वीज़ा व मास्टर कार्ड व अमेरिकन एक्सप्रेस, ये सब क्रेडिट कार्ड काफ़ी ज़्यादा फेमस है, काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है, ठीक है। क्रेडिट कार्ड के अंतर्गत ग्राहक की वित्तीय स्थिति को देखते हुए बैंक उसकी साख की एक राशि निर्धारित कर देती है, जिसके अंतर्गत वह अपने क्रेडिट कार्ड के माध्यम से वस्तुओं और सेवाओं को खरीद सकता है। दोस्तों, ये जो क्रेडिट कार्ड है, ठीक है, इसके अंतर्गत क्या होता है? इसके अंतर्गत जो है बैंक जो है ग्राहक की वित्तीय स्थिति को देखता है, ठीक है। वित्तीय स्थिति मतलब हुआ कि ग्राहक के पास कितना पैसा रुपया है, ये सब चीज़ें देखता है, ठीक है। और ये सब देखते हुए जो है बैंक जो है उसकी साख की एक निर्धारित एक राशि जो है वो निर्धारित कर देती है, ठीक है। और इसी के अंतर्गत जो है क्रेडिट कार्ड के माध्यम से जो है वस्तुओं और सेवाओं को वह व्यक्ति खरीद सकता है। यही सारी बातें यहाँ पर दिया हुआ है, इसे आप पढ़िए, आसान शब्दों में आपका आंसर है, आपको याद जल्दी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आप ध्यान दीजिए।
क्वेश्चन है आपके सामने, बचत क्या है, ठीक है। बचत को अब आप समझ लीजिए। देखिए, आय तथा उपभोग का अंतर बचत कहलाता है। दोस्तों, आय यानी जितना आप कमा लिए पैसा उसको आय बोलते हैं, जितना आप खर्च कर दिए उसको उपभोग बोलते हैं। जितना आप कमाए हैं, ठीक है, उसमें जब आप खर्च को घटा देते हैं तो वही आपका बचत आ जाएगा, ठीक है। मान लीजिए आप पाँच सौ रुपया कमाए हैं, तीन सौ रुपया आप खर्च कर दिए, तो पाँच सौ में तीन सौ घटा दीजिए, दो सौ रुपया आपका बचत हो गया, ठीक है। क्राउथर के अनुसार देखिए, बचत का परिभाषा है आपके सामने क्राउथर के अनुसार, ठीक है। दोस्तों आपको इसी तरह से लिखना है, सबसे पहले ऊपर में ये लिख देना है, ठीक है, उसके बाद ये लिखना है, उसके बाद नीचे आपको ये लिखना है, ठीक है, इसी तरह से। क्राउथर के अनुसार किसी व्यक्ति की बचत उसकी आय का वह भाग है जहां उपभोग की वस्तुओं पर व्यय नहीं की जाती है। दोस्तों क्राउथर क्या कहते हैं? क्राउथर कहते हैं किसी व्यक्ति की बचत जो है, ठीक है, उसकी आय का जो भाग है, ठीक है, कौन सा भाग है? जहां उपभोग की वस्तुओं पर व्यय नहीं की जाती है, यानी जो पैसा खर्च नहीं किया गया, ठीक है, वही उसका बचत हो गया, यही बात कहता है, ठीक है। एक आदमी पाँच सौ रुपया कमाया, ठीक है, उसमें दो सौ रुपया खर्च नहीं किया, तो वही दो सौ रुपया उसका बचत हो गया, ठीक है। तो इसे आप पढ़ लीजिए और नेक्स्ट क्वेश्चन पर आप ध्यान दीजिए। क्वेश्चन है आपके सामने, साख क्या है, ठीक है। अब आप साख को समझ लीजिए कि साख क्या होता है। साख का अर्थ विश्वास या भरोसा है, ठीक है। दोस्तों विश्वास बोलिए, भरोसा बोलिए या साख बोलिए, एक ही बात है। साख का अर्थ जो है विश्वास या भरोसा है, ठीक है। जिस व्यक्ति पर जितना अधिक विश्वास या भरोसा किया जाता है उसकी उतना उसकी साख उतनी ही अधिक होती है। दोस्तों आप जो है जिस व्यक्ति पर जितना अधिक भरोसा करते हैं, ठीक है, उस व्यक्ति का साख उतना ही अधिक होता है, ठीक है। मान लीजिए कोई व्यक्ति है वो आप पर बहुत अधिक भरोसा करता है, तो आपका साख भी बहुत अधिक है, ठीक है। अर्थशास्त्र में साख का मतलब ऋण लौटाते या लौटाने या भुगतान करने की क्षमता में विश्वास से होता है। मान लीजिए आपको जो है कोई व्यक्ति पाँच सौ रुपये कर्ज देता है, ठीक है, और आपके सामने अगर क्षमता, आपके सामने क्षमता है कि हम इस पैसा को तुरंत लौटा देंगे, तो आपके, आपका जो साख जो है वो बहुत अधिक है, ठीक है। और अगर आप पाँच सौ रुपया ले लेते हैं और लौटाने का मन नहीं है आपको, ठीक है, आप लौटाना नहीं चाहते हैं, इसका मतलब हुआ आपका साख जो है बहुत कम है, ठीक है। यही बात यहाँ पर कह रहा है कि अर्थशास्त्र में साख का मतलब ऋण लौटाने या भुगतान करने की क्षमता में विश्वास से होता है, ठीक है।
साख के आधार पर ही एक व्यक्ति या संस्था दूसरे व्यक्ति या संस्था को उधार देता है। अगर आपका साख अच्छा है तो आप किसी से कर्ज मांगेंगे, आपको तुरंत मिल जाएगा, ठीक है। अगर आपका साख खराब है, ठीक है, तो आप कर्ज मांगेंगे तो आपको कर्ज नहीं मिलेगा। यही बात कहता है यहाँ पर कि साख के आधार पर जो है एक व्यक्ति या फिर संस्था जो है, ठीक है, दूसरे व्यक्ति या संस्था को उधार देती है, ठीक है, यानी लोन देती है। इन सब बातों को आप याद रखिए, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पर आप ध्यान दीजिए। अब हम दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की ओर बढ़ेंगे, ठीक है। आपके सामने क्वेश्चन है, वस्तु विनिमय प्रणाली के कठिनाइयों पर प्रकाश डालें। दोस्तों, वस्तु विनिमय प्रणाली की जो कठिनाइयां हैं उसके बारे में आपको बताना है। आइए यहाँ पर देखते हैं। वस्तु विनिमय प्रणाली के निम्नलिखित कठिनाइयां हैं, ठीक है। नंबर वन में है मूल्य मापन में कठिनाई, ठीक है। मूल्य मापन में क्या क्या कठिनाई है उसके बारे में आपको यहाँ पर जानना है, ठीक है। इस प्रणाली में वस्तुओं एवं सेवाओं के मूल्य के मापन में कठिनाई होती है, ठीक है। दोस्तों, ये जो मूल्य मापन की कठिनाई है, सिंपल सा है, बात से आपको समझ में आ रहा है। आपको क्या लिख देना है, आपको लिख देना है इस प्रणाली में वस्तुओं एवं सेवाओं के मूल्य के मापन में कठिनाई होती है, ठीक है। मेनली आपको ये बात याद रखना है, ठीक है। और बाकी ये जो है ये आपको अपने मन से लिख देना है, ओके, ठीक है। उदाहरण के लिए एक किलोग्राम चावल के बदले कितना दूध दिया जाए। मान लीजिए कि इस दुनिया से मुद्रा खत्म हो जाए, रुपया पैसा खत्म हो जाए, ठीक है। आपके पास एक किलो चावल है और आप इसके बदले दूध चाहते हैं। अब आप ये सोचिए कि हम एक किलो चावल देकर कितना दूध हमको मिलेगा, तो ये कैलकुलेशन करना काफ़ी मुश्किल होता है, ठीक है। और अभी मुद्रा है तो हम पता लगा लेते हैं, एक किलो दूध का दाम इतना है, चावल का दाम इतना है, तो चावल के बदले इतना दूध आएगा, ये आप पता लगा सकते हैं। लेकिन जब मुद्रा नहीं था उस टाइम जो है एक किलो चावल के बदले कितना दूध लिया जाए इसका पता लगाना काफ़ी मुश्किल होता था, ठीक है। तो नंबर वन आप याद कर लीजिए, मूल्य मापन में कठिनाई, ओके। अब आइए आगे देखते हैं। नंबर टू आपके सामने है आवश्यकता के दोहरे संयोग, ठीक है। इसे अब आप समझ लीजिए। देखिए, आवश्यकता के दोहरे संयोग का मतलब है कि एक की जरूरत दूसरे से मेल खा जाए, ऐसा कभी संयोग ही होता था। यहाँ पर संयोग लिखना है, यहाँ सहयोग हो गया है पर आपको यहाँ पर संयोग लिखना है, ठीक है। दोस्तों, ऐसी स्थिति में कठिनाई होती थी। दोस्तों मान लीजिए आपके पास चावल है, ठीक है, और इसके बदले आप दूध लेना चाहते हैं, तो अब आप ऐसे व्यक्ति को ढूंढेंगे जो दूध देकर चावल लेना चाहता है। तो ऐसे में जो है आपको उस व्यक्ति को ढूंढने में काफ़ी परेशानी होगी। वही है यहाँ पर लिखा हुआ आवश्यकता के दोहरे संयोग, ठीक है। इसका मतलब हुआ कि आवश्यकता के दोहरे संयोग का मतलब हुआ कि एक की जरूरत दूसरे से मेल खा जाए, ऐसा जो है कभी संयोगवश ही होता था, ठीक है। तो यही सारी बातें हैं, इसे आप पढ़ लीजिएगा। नंबर तीन पर ध्यान दीजिए, विभाजन का अभाव, ठीक है। कुछ वस्तुएं जैसे गाय, भैंस आदि का विभाजन करने पर इसकी उपयोगिता समाप्त हो जाती है। मान लीजिए आपके पास गाय है, ठीक है, इसके बदले में आप बकरी चाहते हैं, ठीक है। अब गाय का दाम और बकरी के दाम में कितना अंतर है? बहुत अंतर है। अब गाय को काट तो आप नहीं सकते हैं, ठीक है। अब गेहूं तो नहीं है कि गेहूं आधा किलो दे दिए, एक किलो बदले में आधा किलो दे दिए। अब गाय तो है, गाय का हम आधा गाय तो नहीं दे सकते हैं, यानी विभाजन का अभाव है, ठीक है। अगर आप गाय या भैंस इसका विभाजन कर देते हैं तो ये मर जाएगा, इसका उपयोगिता समाप्त हो जाएगी, ठीक है। तो यही सारी बातें हैं, विभाजन का अभाव होता है वस्तु विनिमय प्रणाली में, ठीक है। नंबर फोर पर आप ध्यान दीजिए, भविष्य के भुगतान में कठिनाई। वस्तु विनिमय प्रणाली में उधार लेने तथा देने में कठिनाई होती है। दोस्तों देखिए, अब उधार की बात करते हैं। ये जो वस्तु विनिमय प्रणाली है इसमें उधार लेना देना इसमें बहुत कठिनाई होता है, ठीक है। ये सरल नहीं है, बहुत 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 कठिनाई होता है इसमें, ठीक है। इस बात को याद रखिए कि भविष्य के भुगतान में कठिनाई यानी उधार लेने में काफ़ी कठिनाई होता है, ठीक है। नंबर फाइव पर ध्यान दीजिए, मूल्य हस्तांतरण की कठिनाई, इसे आप समझिए। देखिए, वस्तु विनिमय प्रणाली में मूल्य हस्तांतरण में कठिनाई होती है। मान लीजिए आपका घर पटना में है, ठीक है। आप अब क्या चाहते हैं कि उस घर को वहाँ हम घर बेच दें और दिल्ली में घर ले लें, ठीक है। अब पटना में जो आपका घर का कीमत है उसमें और दिल्ली में जो घर का कीमत है उसमें दोनों में काफ़ी अंतर होता है, ठीक है। ऐसी स्थिति में जो है काफ़ी नुकसान हो जाता था उस समय वस्तु विनिमय प्रणाली में, ठीक है। उसमें क्या होता है कि मूल्य की जो मतलब मूल्य हस्तांतरण है इसमें बहुत ही कठिनाई होता था, ठीक है, क्योंकि दोनों जगह अलग-अलग कीमत है, यहाँ वैल्यू कुछ और है, वहाँ वैल्यू कुछ और है, ठीक है। ऐसे में जो लॉस बहुत ज़्यादा हो जाता था, ठीक है।
क्वेश्चन है आपके सामने, मुद्रा के कार्यों पर प्रकाश डालें। दोस्तों मुद्रा का क्या क्या कार्य है उसके बारे में आपको बताना है। सबसे पहले आपको लिख देना है मुद्रा के निम्नलिखित कार्य हैं, ठीक है। नंबर वन पर ध्यान दीजिए, विनिमय का माध्यम यानी लेन देन का माध्यम, ठीक है। मुद्रा विनिमय का एक माध्यम है, किसी वस्तु को खरीदने या बेचने के लिए मुद्रा माध्यम का कार्य करता है। दोस्तों मुद्रा क्या है? मुद्रा जो है विनिमय का माध्यम है, इसे याद रखिए, ठीक है। किसी वस्तु को खरीदना है या फिर बेचना है तो मुद्रा उसमें माध्यम का कार्य करता है, ये तो आपको पता ही है, ठीक है। नंबर टू पर ध्यान दीजिए, मूल्य का मापक। मुद्रा मूल्य का मापक है। मुद्रा के द्वारा वस्तुओं का मूल्यांकन करना आसान हो गया है। दोस्तों किस वस्तु का कितना कीमत है उसको हम मुद्रा के माध्यम से तय करते हैं, ठीक है। अब दूध का कीमत कितना है, गाय का कीमत कितना है, भैंस का कीमत कितना है, सब हम रुपया पैसा यानी कि मुद्रा के द्वारा बोलते हैं। यानी मुद्रा के द्वारा जो है मूल्य का मापन करना काफ़ी आसान हो गया है, ठीक है। नंबर थ्री पर आप ध्यान दीजिए, उधार भुगतान है, ठीक है। उधार भुगतान आधुनिक युग में बहुत सारे आर्थिक कार्य उधार पर होता है। मुद्रा ने उधार देने तथा लेने के कार्य को काफ़ी आसान बना दिया है। दोस्तों मुद्रा जब से आया, ठीक है, उसके बाद जो है उधार लेना देना ये सब काफ़ी आसान हो गया है, इसे आप याद रखिए, ठीक है। नंबर फोर पर आप ध्यान दीजिए, मुद्रा का संचय। संचय मतलब तो जमा करना, पैसा जमा करना। मुद्रा में यह विशेषता है कि यह संचय करके रखी जा सकती है। देखिए आपके पास दो क्विंटल चावल है, ठीक है, आप उस चावल को चार साल तक जमा करके रख सकते हैं, नहीं रख सकते हैं। लेकिन चार क्विंटल चावल को बेचकर जो है उससे जो पैसा मिलेगा उसको आप चार क्या दस साल तक जमा करके रख सकते हैं। तो वही बात यहाँ पर कह रहा है, मुद्रा का संचय। मुद्रा में विशेषता है, क्या विशेषता है कि इसे आप संचय कर सकते हैं, ठीक है, यानी जमा कर सकते हैं। नंबर फाइव में है साख का आधार। इसे आप समझिए, वर्तमान समय में मुद्रा साख के आधार का कार्य करती है। मुद्रा के कारण साख पत्र जैसे चेक, ड्राफ्ट आदि का प्रयोग बड़े पैमाने पर होता है। दोस्तों अभी के समय जो है ये मुद्रा जो है ये साख यानी भरोसा के आधार का कार्य करती है, ठीक है। मुद्रा के कारण जो है साख पत्र जैसे कि चेक व ड्राफ्ट ये सब साख पत्र है, इसका प्रयोग जो है बहुत अधिक पैमाने पर होने लगा है, इसे याद रखिए। ये जो चेक है, ड्राफ्ट है, ये सब साख पत्र है, इसे भी ध्यान में रखिएगा।
क्वेश्चन आपके सामने है, मुद्रा के आर्थिक महत्व पर प्रकाश डालें, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर आपका तीन है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का, ठीक है। आधुनिक अर्थव्यवस्था में मुद्रा का काफ़ी महत्व है, ये बात आपको पता है, ये लाइन आपको सबसे पहले लिख देना है, ठीक है। आधुनिक अर्थव्यवस्था में मुद्रा का काफ़ी महत्व है, ये लिख देना है, ठीक है। इसके बाद देखिए, यदि मुद्रा को वर्तमान समाज से हटा दिया जाए तो हमारी अर्थव्यवस्था अस्त व्यस्त हो जाए। मान लीजिए मुद्रा यानी रुपया पैसा जो है इसको हटा दिए, ठीक है, इससे क्या होगा दोस्तों? अगर मुद्रा को हटा दिया जाएगा, इससे जो है अर्थव्यवस्था ये बर्बाद हो जाएगी, अस्त व्यस्त हो जाएगी, ठीक है। यदि मुद्रा ना होती तो विश्व के विभिन्न देशों में इतनी आर्थिक प्रगति कभी भी संभव नहीं होती। दोस्तों मान लीजिए कि अगर मुद्रा का विकास नहीं हुआ होता, इससे क्या होता दोस्तों? अगर मुद्रा का विकास नहीं हुआ होता तो विश्व के जो अलग-अलग देश हैं, इन देशों में आर्थिक जो प्रगति ये नहीं हो पाती, इसे याद रखिए, ठीक है। चाहे पूंजीवादी अर्थव्यवस्था हो या समाजवादी अर्थव्यवस्था हो या मिश्रित अर्थव्यवस्था हो, सभी में मुद्रा महत्वपूर्ण है। देखिए अर्थव्यवस्था तीन तरह के होते हैं, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, समाजवादी अर्थव्यवस्था और मिश्रित अर्थव्यवस्था, ठीक है। देखिए सभी अर्थव्यवस्था में जो है मुद्रा काफ़ी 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 महत्वपूर्ण है, इसे दिमाग में आप डाल लीजिए, ठीक है। अब आगे देखिए क्या है, आगे आपको पैराग्राफ चेंज कर देना है, ठीक है। उसके बाद आपको लिखना है प्रोफेसर मार्शल ने कहा है। प्रोफेसर मार्शल एक अर्थशास्त्री हैं, इन्होंने क्या कहा है मुद्रा के बारे में? मुद्रा वह धुरी है जिसके चारों ओर संपूर्ण आर्थिक विज्ञान चक्कर लगाता है। देखिए मान लीजिए ये मुद्रा है, ये एक धुरी है, ठीक है, और इसी के चारों ओर जो है संपूर्ण आर्थिक विज्ञान जो है चक्कर लगाता है, ये बात कहते हैं प्रोफेसर मार्शल, ठीक है। मुद्रा धुरी है जिसके चारों ओर जो है पूरा संपूर्ण आर्थिक विज्ञान जो है ये चक्कर लगाते हैं, ठीक है। मुद्रा के महत्व पर प्रकाश डालते हुए क्राउथर, क्राउथर ने कहा है, ठीक है। क्राउथर, यहाँ पर कौर हटा दीजिए, मिटा दीजिए, क्राउथर ने कहा है, ठीक है। यहाँ पर भी आपको पैराग्राफ चेंज कर देना है, उसके बाद लिखना है ये बात कि मुद्रा के महत्व पर प्रकाश डालते हुए क्राउथर ने कहा है, ठीक है, कि ज्ञान की प्रत्येक शाखा, देखिए ज्ञान की प्रत्येक शाखा की अपनी अपनी मूल खोज होती है, ठीक है। जैसे विज्ञान में अग्नि बहुत ही महत्वपूर्ण है, राजनीतिक शास्त्र में वोट बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। ठीक उसी प्रकार मनुष्य के आर्थिक एवं व्यावसायिक जीवन में मुद्रा सर्वाधिक अविस-, उपयोगी आविष्कार है, ठीक है।
दोस्तों विज्ञान साइंस में जो है आग का बहुत ही बहुत ही महत्वपूर्ण है। राजनीति की बात करें उसमें वोट जो है बहुत महत्वपूर्ण है। उसी प्रकार जो है मनुष्य का जो आर्थिक एवं व्यावसायिक जीवन है, ठीक है, यानी पैसे संबंधित जो भी काम है, ठीक है, उसमें जो है मुद्रा बहुत ही उपयोगी आविष्कार है, इस बात को याद रखिए, ठीक है। यही बात कहता है आपके क्राउथर जी ने, ठीक है, जिस पर संपूर्ण व्यवस्था आधारित है। तो यही सारी बातें हैं, इसे आप पढ़ लीजिए और नेक्स्ट क्वेश्चन पर आप ध्यान दीजिए। क्वेश्चन आपके सामने है, मुद्रा के विकास पर प्रकाश डालें। दोस्तों मुद्रा का विकास कैसे हुआ, क्या क्या हुआ, इन सब बातों के बारे में आपको बताना है, ठीक है। सबसे पहले आपको लिख देना है मुद्रा के विकास के इतिहास को हम निम्न वर्गों में बांट सकते हैं, ठीक है। ये लाइन लिख दिए। इसके बाद नंबर वन पर आपको ध्यान देना है वस्तु विनिमय, ठीक है, इसके बारे में आपने तो पढ़ा ही है। इस समय एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु दी जाती थी, अर्थात वस्तु ही मुद्रा के रूप में कार्य करती थी। सबसे पहले क्या आया था? सबसे पहले वस्तु विनिमय आया था, जिसमें एक वस्तु देकर दूसरे वस्तु को लिया जाता था, यानी वस्तु ही जो है मुद्रा के रूप में काम करता था, ठीक है। फिर आता है वस्तु मुद्रा, ठीक है। इसके अंतर्गत वस्तु का चयन कर, जैसे जानवरों की खाल, गाय, बकरी, अनाज आदि का प्रयोग मुद्रा के रूप में होने लगा। दोस्तों देखिए, वस्तु विनिमय के बाद आया वस्तु मुद्रा। इसमें क्या होता था कि जानवरों की खाल हुआ, ठीक है, जानवरों की खाल हुआ, गाय हुआ, बकरी हुआ, अनाज हुआ, इसी का प्रयोग वस्तु के रूप में किया जाने लगा, ठीक है। इसके बाद नंबर तीन में आता है धात्विक मुद्रा, ठीक है। अब देखिए, इसके अंतर्गत पीतल, तांबे इत्यादि के सिक्के प्रचलन हुआ। दोस्तों धात्विक मुद्रा में क्या हुआ तो पीतल व तांबा व इन सब चीज़ों का सिक्का बनना शुरू हो गया, ठीक है। इसके बाद आता है सिक्के। इसमें क्या हुआ तो धातुओं से निर्मित ऐसी मुद्राओं का प्रचलन हुआ जो देश की सरकार के मोहर से चलित होता था। देखिए, इसके बाद सिक्का आया और सिक्का पर जो है देश में जो सरकार रहता था उसी सरकार का उस पर मोहर रहता था, ऐसा मुद्रा जो है वहाँ पर प्रचलित होने लगा, ठीक है। उसके बाद आता है कागजी मुद्रा, ठीक है। कागजी मुद्रा में क्या होता है तो इस मुद्रा का विकास चीन में हुआ था, वर्तमान में इसी मुद्रा का प्रचलन है। दोस्तों कागजी मुद्रा का विकास कहाँ पर हुआ था तो कागजी मुद्रा का विकास चीन में हुआ था, ठीक है। और अभी के समय में आपको पता है कि इसका सबसे अधिक प्रचलन है, ठीक है। कागजी मुद्रा का सबसे अधिक प्रचलन अभी के समय में आपको पता है ये बात। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, साख पत्र के बारे में आपको बताना है, ठीक है। साख पत्र क्या, आइए इसका आंसर देखते हैं। जिसका उपयोग साख मुद्रा के रूप में किया जाता है साख पत्र कहलाता है। दोस्तों ऐसा पत्र, ठीक है, जिसका उपयोग साख मुद्रा में किया जाए उसे आप साख पत्र कहेंगे, समझ गए।
साख पत्र ठीक मुद्रा के तरह कार्य करता है। दोस्तों साख पत्र जो होता है वो भी मुद्रा के तरह ही कार्य कर सकता है, करता है। यानी साख पत्र के द्वारा किसी वस्तु को खरीद सकते हैं या बेच सकते हैं, ठीक है। <coughs> आगे लिखा हुआ है, लेकिन मुद्रा को सरकार द्वारा कानूनी मान्यता प्राप्त होता है। दोस्तों मुद्रा जो होता है इसको सरकार के द्वारा कानूनी मान्यता प्राप्त होता है, लेकिन जब साख पत्र के बारे में बात करें तो साख पत्र को जो है सरकार द्वारा कानूनी मान्यता प्राप्त नहीं होता है, ठीक है। बैंक, वित्तीय संस्थानों आदि द्वारा साख पत्र दी जाती है। दोस्तों साख पत्र जो है ये बैंक के द्वारा और बहुत सारे वित्तीय संस्थाओं के द्वारा दी जाती है, ठीक है। आपके सामने यहाँ पर कुछ साख पत्र दिए गए हैं। नंबर वन में चेक, ठीक है। चेक क्या एक साख पत्र होता है। चेक में लिखित रकम उसमें लिखित व्यक्ति को दी जाती है, ठीक है। यह सबसे अधिक प्रचलित साख पत्र है, ठीक है। यहाँ पर साख होगा, साख पत्र है। दोस्तों ये चेक होता है, ठीक है, इसमें जितना रकम लिखा होता है उतना रकम जो है इस चेक में जिस व्यक्ति का नाम लिखा होता है उस व्यक्ति को दिया जाता है, ठीक है। ये सबसे अधिक प्रचलित साख पत्र है। नंबर टू बैंक ड्राफ्ट। देखिए बैंक ड्राफ्ट वे पत्र हैं जो एक बैंक अपनी अन्य शाखा या अन्य किसी बैंक को आदेश देता है कि उस पत्र में लिखा हुआ रकम उसमें अंकित व्यक्ति को दे दी जाए। देखिए बैंक ड्राफ्ट क्या होता है। देखिए बैंक ड्राफ्ट जो है एक साख पत्र होता है, ठीक है। उसमें जो है एक बैंक जो है अपने दूसरे शाखा या फिर दूसरे बैंक को जो है आदेश देता है कि उस पत्र में जितना रुपया लिखा हुआ है, ठीक है, उस पत्र में जिस व्यक्ति का नाम लिखा हुआ है उस व्यक्ति को दे दिया जाए। ओके, नंबर थ्री पर ध्यान दीजिए, प्रतिज्ञा पत्र। इसमें क्या होता है, इस पत्र में ऋणी की मांग पर एक निश्चित अवधि के बाद उसमें अंकित रकम ब्याज सहित देने का वादा करता है। देखिए मान लीजिए आप लोन लेते हैं, ठीक है, तो लोन लेने के बाद आपको एक प्रतिज्ञा पत्र लिखकर देना पड़ेगा, ठीक है, जिसमें जो है आपको उसमें अंकित रकम जितना का लोन लिए, ठीक है, प्लस ब्याज दोनों देने का आपको वादा करना होगा। यही आपका प्रतिज्ञा पत्र है, ठीक है। तो यही सारी बातें हैं, इन सारे बातों को आप पढ़ लीजिए। दोस्तों आपके सारे सब्जेक्ट का सारे क्वेश्चंस का वीडियो मैं अपलोड करूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको सारे वीडियो मिल जाए, ठीक है। Thank you. और वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा, ओके।